आरे बेटा मेरे वागन कों छेल लाला मेरे वागन कों तुम लईयो रे लईयो खोरिंगे ओ पूल आरे बेटा मेरे वागन कों तुम लईयो खोरिंगे ओ लाला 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 मेरे वागन कों लाईयो तोरी की ओ, पूल, पेटा मेरे भाल नगों, तक बैयो ले, लाईयो तोरी की ओ, ताबयो, लाईयो तो छबरी आए, लाईयो तो छबरी आए, उतनी पहुँचों का आगना हो, पीचे मभी तो छबरी आए, उतनी पहुँचों का आगना हो, पीचे». बाग में पहुँचा है महराच चंचन के फूल तोड़ने लगा एक फूल के लिए बिस्वा में तरने नागवन के उगली में डस लिया और कासी निगरिया में आवाज लगाई है कि कासी के लोगो बात सुनो और एक लला बाग में आओ है कासी के लोगो बात सुनो और एक लला बाग में आओ है मैया मैया चिल्लाए रोओ मैया मैया चिल्लाए रोओ पयक्तारे ठांग ने खाओ मैया मैया बात सुनो और मैया मैं आओ है झाल झाल तुन चाई लिग के लोगो जात संवी झाल आज रोगाद रोगाद लोगो और लुम माराई माईया रोटी बनाई रही रोटी हांत से छूटी गई और ब्रामण के दोनों चरण पकड़े हैं नांथ अगर बेटा मर गया तो गजब हो जाएगा क्योंकि जिसके पांच पांच पुत्रों वो संसार को छोड़े के चला जाए उसमें से एक तो कितना कष्ट होता और माईया चरण पकड़े नांथ मुझे जाने दो ब्रामण वोले भोजन वना ठाकुर जी का भोग लगा हमें भोजन दे बरतन दो उसके बाद में तू जा सकती हैं मैया ने सब काम कियो है पूरड़ और जब चली है बगिया के लिए दोई-चार पटगी तो महाराज रस्ताई में ल से ले चुका था आज वल्लास को मैया तारा ने च्छाती से लगायो और च्छाती से लगाए के बड़ी मुसीवत से पाले आज तु मुझे ऐसे छोड़िके नहीं जा सकता क्या बुली है बुमा ओो मेरेवेटा